इंडिया के खिलाफ परमिंगम के एजबास्टन में एक जुलाई से खेले जाने वाले एक मात्र टेस्ट के लिए इंगलेंड क्रिकेट बोर्ड ने टीम की गोशणा कर दी है आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि टीम इंडिया दो एक से इस पांच मैचिस की टेस्ट सीरीज में आगे चल रही है पिशले साल इंडिया स्क्वाड में काई सारे पॉजिटिव केसिस होने के बाद आखरी टेस्ट मैच को पोस्पॉन कर दिया गया था और अब ये री स्केडियूल हुआ है लेकिन बाई लोग न्यूजलेंड के खिलाफ इंडिया की करेंट फॉर्म को देखते हुए क्या टीम इंडिया की परिशानी बढ़ेगी और क्या ये सीरीज ड्रॉ होगी जहां बिन स्टोक्स कप्तानी करते नजर आएंगे और जिनकी लीडर्शिप में इंगलेंड की टीम ने कीवीज के खिलाफ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज को 3-0 से अपने नाम किया था जोगी गौर तलब है दोस्तों कि तीनों ही टेस्ट में इंगलेंड ने 250 प्लस के टार्गेट को सक्सेस्फुली चेस करा था वैसे देखा जाएं तो इस बार भी पॉजिटिव केसे नजर आए हैं इंडिया की तरफ से रोहिक तो इंगलिश टीम से बेन पोक्स पॉजिटिव पाए गए थे न्यूजलेंड के खिलाफ हो रहे हैं मैचेस में जिसके चलते विकेट कीपर बैक्समें सैम बिलिंग्स को टीम में शामिल किया गया है हाला कि फिफ्ट मैच के लिए फोक्स तब तक ठीक हो जाएंगे ऐसी उमीद करी जा रही है साथ ही जेमस एंडर्सन जो की न्यूजलेंड के खिलाफ आक्री टेस मैच में शामिल नहीं थे इंडिया के खिलाफ खेलते नजर आएंगे और यहीं पे ही इंगलेंड का जो बॉलिंग अटैक है बहुत जादा बहतर हो जाएगा अब ऐसे में आए फटाफट से नजर डालते हैं इंगलेंड की टीम पर तो दोस्तो एक तरफ जहां इंगलेंड टीम इस सीरीज को ड्रॉ करने का प्रयास करेगी तो वहीं दूसरी तरफ टीम इंडिया इस टेस्ट को जीत कर वर्ल्ड टेस्ट चैंबियंशिप फाइनल के लिए अपनी दावेदारी मजबूत करना चाहेगी देखना हो अदिल जस्त कि कौन इस आखरी टेस्ट मैच को अपने नाम करता है क्या है वो टीम इंडिया या फिर इंगलेंड हम लगातार फॉलो करेंगे इंडियन टूर आफ इंगलेंड को तो दोस्तो इस से जुड़ी समाम अपडेट्स पाने के लिए कीप फॉलोइंग क्रिकेट लाइन गुरू और ये वीडियो पसंद आए तो इससे एक लाइक जरूर करते चलें क्रिकेट की तमाम लेटेस्ट अपडेट्स चानने के लिए सब्सक्राइब करें क्रिकेट लाइन गुरू चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें अल्सो फॉलो आस उन इंस्टरग्राम पॉर क्विक अपडेट्स